हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल क्यातीज हपी कुकिंग आज हम बनाएंगे आलू मेथी की सबजी तो चलो शुरू करते हैं यह सबजी बहुत ही सिंपल है और जस्ट दस से पंद्रा मीड में सबजी बन जाएगी और टेस्ट पे इतना ही बढ़िया आता है इस करना तो चलो फटा-फचे वीडियो स्टार्ट करते हैं आलू मेथी की सबजी बनाने के लिए यह कड़ाई में मैंने तीन टेबल स्पून ओयल अल्रेडी गरम करने के लिए रख दिया था ओयल गरम हो चुका है अब मैं इसमें डाल रहे हूं हाफ टीस्पून जीरा पिंच अब हींग, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर और अब डिरेक्ली यह कटी हुई मेथी डाल देंगे यह मैने हाफ बंच जीतना लिया है और कपने मेजर्मेंट करो यह दो कप जीतनी कटी हुई मेथी है और अब मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसे ढगकर पकने के लिए छोड़ देंगे जस पांच मीट के बाद में वापस मिक्स कर रही हुए उससे और अल्मोस्ट यह पक गई है अब हम इसमें कटी हुए टमाटर एड़ कर रहे हैं यह मैने दो मीडियम साइस के टमाटर ऐसे बड़े बड़े काट लिये हैं और वह एड़ कर देती हुए और दूसरी पांच मीट के लिए पकाएंगे और अब इस पॉइंट आफ टाइम हम एड़ कर रहे हैं नमक और मिक्स कर लेते हैं दूसरी पांच मीट के लिए छोड़ देते हैं यह देखी टमाटर और मेथी दोनों पक गए हैं अब हम इसमें मिर्ची एड़ कर रहे हैं यह मैं हाफ टी स्पून मिर्ची एड़ कर रहे हूं और हाफ टी स्पून धन्या जीरा पाउडर एड़ कर रहे हूं और मिक्स कर लेते हैं और अब एड़ कर रहे हैं बॉइल्ड आलू यह मैंने तीन आलू को बॉइल कर लिया है और उसके बाद उसको बर बड़े टुकडों में अब अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं और जस्स दो disruptive के लिए पकाते हैं यह सबजी को मैं मैंने 2-3 मिनिट के लिए पका लिया है और अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है अब चाहो तो इस सब्जी को ऐसे भी खा सकते यह ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है लेकिन अब मैं दे रहे हूं इस सब्जी में चार चांद जो कि मैं एक तड़का लगाऊंगी उससे सब दोनो मैथड फॉलो कर सकते हो तो चलो अब तड़का लगाते हैं तड़के के लिए यह मैंने वन टेबल स्पून जितना ओईल अल्रेडी गरम करने के लिए रख दिया था तेल गरम हो चुका है अब मैं डाल रहे हैं वन टेबल स्पून जितना बारी कटा हुआ गार्लिक यह देखे मैंने बहुत ही ज्यादा गर्लिक रखा है अब मैं डाल रहे हुँ थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और इसको मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम मैंने अल्री बंद कर दी है और इसमें डालेंगे वन स्पून जितना पानी यह देखें और अब इस तड़के को हम सबजी में डाल देंगे यह देखें और अब मिक्स कर लेती हुँ इस तड़के से सीरेसली सबजी बहुत ही अच्छी लगती है अब सबजी पूरी कंप्लीट है सव करने के लिए तो मैं सव कर लेती हुँ तो लीजी- अालुमेथी के सब्जी मैंडे सव कर ली है, बहुत ही अच्छी गर्मा गर्म टेस्टी सब्जी बनी है अब ए यह रैसीपी एक बद जरूरूर ट्राइफ कीजए कि आप वैसे तालू मेति की सबसी बनाते ही होंगे लेकिन एक बार इस मेथड से जरूर से ट्राइ कीजिए बहुत ही अच्छी बनती है आप इससे गर्मा गरम रोटी पराठा किसी के फिस सव कर सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छे लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्रेट कर दीजिए थैंक्यू फर वाचिंग